कोनाब ने ब्राजील में सोयाबीन का उत्पादन अनुमान घटा दिया है। दरअसल कोनाब ने लैटिन अमेरिकी देश ब्राजील की संघीय खाद्य एजेंसी कोनाब ने अपनी नई मार्च रिपोर्ट में 2023-24 सीजन के दौरान सोयाबीन का उत्पादन चौदह लाख टन होने की संभावना व्यक्त की है, जो कि पिछली रिपोर्ट में लगाए गए अनुमान चौदह सौ चौरानवे लाख टन से एक दशमलव सात फीसदी कम है। उसने मक्का का उत्पादन अनुमान भी घटा दिया है और मक्का का भी उत्पादन अनुमान घटाकर 1136 लाख टन कर दिया है। कोनाब ने राष्ट्रीय स्तर पर खाद्यान्न और तिलहनों का सकल उत्पादन उनतीस लाख टन पर सिमटने की संभावना व्यक्त की है, जो फरवरी के अनुमान उनतीस दशमलव नौ सात करोड़ टन से लगभग एक दशमलव चार फीसदी कम है। गौरतलब है कि ब्राजील में 2022-23 सीजन के दौरान इकतीस सौ अठानवे लाख टन खाद्यान्न और तिलहन का उत्पादन हुआ था, जबकि 2023-24 सीजन का उत्पादन उससे सात दशमलव छह फीसद कम होने की संभावना है। एजेंसी के मुताबिक ब्राजील में पिछले सीजन के दौरान कृषि फसलों का कुल उत्पादन सात सौ पिचासी लाख हेक्टेयर पर पहुंचा था, जो चालू सीजन में चार लाख हेक्टेयर पर घटकर सात सौ इक्यासी लाख हेक्टेयर पर रह गया है। इसके अलावा देश के अनेक इलाकों में मौसम काफी प्रतिकूल रहा और प्राकृतिक आपदाओं का प्रकोप भी देखा गया। ब्राजील में 2022-23 सीजन के दौरान सोयाबीन का उत्पादन उछलकर 1546 लाख टन के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचा था, जिसके मुकाबले इस बार उत्पादन घटने की संभावना है। दिलचस्प बात यह है कि 2023-24 के वर्तमान सीजन के लिए कोनाब ने शुरुआती चरण में ही सोयाबीन का घरेलू उत्पादन तेजी से बढ़ाकर 1620 लाख टन के ऊपरी स्तर पर पहुंचने का अनुमान लगाया था, लेकिन बाद में खराब मौसम के कारण उसने अपने अनुमान में कटौती कर दी है। वैसे ब्राजील में सोयाबीन का बिजाई क्षेत्र 2022-23 सीजन के 441 लाख हेक्टेयर से बढ़कर 2023-24 के सीजन में चार सौ बावन लाख हेक्टेयर पर पहुंच गया, लेकिन फसल की औसत उपज दर इस अवधि में सात दशमलव तीन फीसदी घट गई और घटकर पाँच हजार दो सौ इक्यावन किलो प्रति हेक्टेयर रहने की संभावना है। Bureau report, market times TV.